नमस्कार मित्रों, मैं दुर्गा प्रसाद मिश्र Mishra Sanskrit Prabodh के इस चैनल पर आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। तो हम लोग साहित्य दर्पण को शुरू करेंगे और जैसा कि आपको पता है कि ये बहुप्रतीक्षित ग्रंथ है, तो ठीक है, शुरू करते हैं। साहित्य दर्पण किसने लिखा है?
विश्वनाथ।
विश्वनाथ जी ने। साहित्य दर्पण, साहित्य का क्या है ये? साहित्य यानी वांग्मय, तो संपूर्ण वांग्मय को ये क्या करेगा?
दर्पण की तरह देख।
माने हाँ, प्रतिबिंबित होगा संपूर्ण वांग्मय, क्योंकि संपूर्ण वांग्मय जो भी है काव्य वांग्मय, उसका उसमें किस प्रकार से उसको पढ़ना है या किस प्रकार से उसको बनाना है, क्या उसमें विशेषताएँ हो सकती हैं, क्या गुण दोष अलंकार इत्यादि होते हैं। क्योंकि जब हम किसी चीज को समझते हुए पढ़ते हैं तो आनंद आता है, सामान्य रूप से देखते हैं तो वो आनंद नहीं आता। जब हम देखते हैं अरे वाह, इसमें ये ये कवि ने कुछ मतलब, क्योंकि हमको व्यंग्यादि चीजों का ज्ञान कैसे होगा, जब हम इसको पढ़ेंगे तो हमको समझ में आएगा अच्छा इसमें ये रहस्य भी छुपा हो सकता है, ये भी छुपा हो सकता है। तो जब उतनी चीजें पढ़ेंगे तो चमत्कार उत्पन्न हो जाएगा। तो ये ये सब हमको ज्ञान कौन कराएगा? तो ये ज्ञान कराएगा ये साहित्य दर्पण, कि किसी काव्य में, किसी साहित्य में क्या-क्या चीजें अंदर छिपी हो सकती हैं, उन सब रहस्यों को यहाँ पर प्रकाशित करने का काम कौन करेगा? ये ग्रंथ। बात समझ में आ गई कि नहीं? इसका लेखक कौन है? विश्वनाथ जी। विश्वनाथ जी की कुछ उपाधियाँ हैं, क्या-क्या हैं?
अष्टादश भाषा।
हाँ, अष्टादश भाषा बार विलासिनी भुजंग, मतलब इसका है अठारह भाषा रूपी जो बार विलासिनी यानी गणिकाएँ हैं, उनके ये भुजंग यानी कि कामुक हैं। ठीक है। उसके बाद भुजंग मतलब उपपति होता है, जो वो जिससे प्रेमिकाएँ मिलने जाया करती हैं, तो उपपति होता है।
अच्छा।
सांधि विग्रहिक भी है इनकी उपाधि, महापात्र है, साहित्यार्णव कर्णधार है, लिखा ध्वनि प्रस्थापन परमाचार्य भी है, लेकिन वो होता मम्मट के लिए, परीक्षा में आएगा तो मम्मट लगा देना है, नहीं आए मम्मट तो फिर विश्वनाथ लगा देना है। ठीक है, तो ये बात इतनी कुछ सामान्य हो गया और तो हम लोग देख लेंगे। ठीक है, ये साहित्य दर्पण में कितने परिच्छेद हैं भाई? तो यानी ये परिच्छेदों में बटा हुआ ग्रंथ है। परिच्छेद बोला ना, प्रथमा परिच्छेद यानी ये परिच्छेद में बटा हुआ ग्रंथ है। तो ग्रंथ के आरंभ में क्या होता है? मंगलाचरण होता है। मंगलाचरण में हम क्या करते हैं? इष्ट देवता को ध्यान करते हैं, इष्ट देवता का ध्यान करते हैं। तो इससे क्या होता है? इससे संपूर्ण फलों की सिद्धि होती है, ग्रंथ की समाप्ति होती है। तो लेकिन कई बार मंगलाचरण होने पर भी ग्रंथ की समाप्ति नहीं हुई, तो इसीलिए हम क्या करते हैं, बीच में कुछ जोड़ देते हैं। हम जोड़ देते हैं विघ्नों के अभाव को, कि मंगलाचरण से क्या होगा, विघ्नों का अभाव होगा, विघ्नों के अभाव से ग्रंथ की समाप्ति होगी।
ऐसे भी बहुत सारे ग्रंथ होंगे कि जिनका मंगलाचरण तो लिखा गया लेकिन ग्रंथ पूरे नहीं हुए।
वही तो कादम्बरी मंगलाचरण है, लेकिन कादम्बरी पूरा नहीं हुआ। उनके पुत्र बाणभट्ट के पुत्र ने पूरा किया तो गड़बड़ है ना?
तो क्या करेंगे?
तो उस गड़बड़ को दूर करने के लिए जोड़ते हैं विघ्न को। जैसे जितना मंगलाचरण होगा, उतना विघ्न हटेगा, और जितना जब विघ्न पूरी तरह अगर हट गया तो ग्रंथ समाप्ति हो जाएगी।
वो नहीं हट पाए तो नहीं होगा।
अब मंगलाचरण कम पड़ गया, बीस श्लोक लिखे थे, फिर भी कम पड़ गया।
यह ये वही काम हो जाएगा।
कादम्बरी में नहीं देखे, बीस बीस श्लोक लिख दिए, तब जाके तब भी कम पड़ गया, विघ्न नहीं पूरी तरह से हटे तो नहीं पूरा कर पाए, समझे कि नहीं? इसीलिए क्या बीच में जोड़ना पड़ता है जुगाड़? विघ्न को, विघ्न रूपी जुगाड़ को जोड़ देते बीच में। तो क्या होता है कि इसीलिए निर्विघ्न लिखा, यानी कि जब ग्रंथ का आरंभ करेंगे, ग्रंथ क्या है? तो किसी एक विशेष उद्देश्य को लेकर चलने वाला महान वाक्यों का समूह, समझ गए कि नहीं? तो वो ग्रंथ है उसके आरंभ में मंगलाचरण करेंगे, उससे क्या मिलेगा? विघ्न की समाप्ति। और जब विघ्न की समाप्ति होगी तो ग्रंथ की भी समाप्ति होगी। अब अगर विघ्न समाप्ति नहीं हुई तो नहीं होगी ग्रंथ समाप्ति, समझ गए कि नहीं? तो यावत संख्या कम, यावत संख्या का विघ्नाः तावत संख्या कम मंगलाचरणम ग्रंथ समाप्तिम प्रति कारणम। न केवलम मंगलाचरणम ग्रंथ समाप्तिम प्रति कारणम, केवल मंगलाचरणम ग्रंथ समाप्तिम प्रति कारणम इत्युच्यमाने तु यत्र मंगलाचरणम नास्ति तत्रापि ग्रंथ समाप्तिः दृश्यते, और यत्र मंगलाचरणम अस्ति बहुसंख्याकम अस्ति विंशतिः श्लोकाः सन्ति तत्रापि ग्रंथ समाप्तिः न दृश्यते, तो व्यभिचार हो जाएगा। कथम वार्यते? तो उसका हम विघ्न जोड़ देंगे बीच में, माने कि मंगलाचरणेन विघ्ननाशः, विघ्ननाशेन ग्रंथ समाप्तिः, समझ गए कि नहीं? तो यत्र मंगलाचरणम नास्ति तत्र कथम ग्रंथ समाप्ति? तत्र पूर्व जन्मनि कृतं मंगलाचरणम, पूर्व जन्मनि तपस्तप्तम, अतः इदानीं विघ्ना विघ्न विघ्नानाम अभावः अस्ति, अतः मंगलाचरणस्य आवश्यकता एव नास्ति, मंगलाचरणं विना ग्रंथ समाप्तिः तत्र जाता, समझे कि नहीं? अथवा नास्तिकादि ग्रंथों में देख सकते हो मंगलाचरण नहीं होता फिर भी ग्रंथ संपूर्ण हो जाता है, तो फिर कैसे होता है? क्योंकि वो पहले उनका तपस्या इतनी बड़ी हुई है, नहीं समझे? दिक्कत नहीं। तो ये तो हो गया, इसीलिए निर्विघ्नेन लिखा कि विघ्न हटा करके, समझे कि नहीं? फिर प्रारिप्सित परिसमाप्ति कामः, प्रारिप्सित कौन हो गया? प्रारिप्सित कौन है? ग्रंथ। प्रारिप्सित का अर्थ होता है प्रारब्धुम इष्टः, इष्टः प्रारब्धुम इष्टः प्रारिप्सितः।
प्रारब्धम
हाँ, प्रारब्धुम प्रपूर्वक आरभ आंग उपसर्ग पूर्वक रब धातु है, जैसे कहते हैं ना प्रारंभ शब्द जिससे बनता है, तो उसी रब धातु से और क्या कर लेते हैं, सन प्रत्यय कर लेते हैं, तो प्रारिप्स बन जाता है, और तो जोड़ देते हैं प्रारिप्सित बन जाता है।
मतलब क्या प्रभु धातु का मतलब?
हैं? रब माने तो कुछ रब से अर्थ नहीं, यहाँ प्र आरभ जुड़ा है ना, प्रारंभ माने प्रारंभ करना, तो प्रारंभ करने के लिए जो इष्ट है वो प्रारब्ध बनेगा, समझे कि प्रारब्ध प्रारिप्सित बनेगा। प्रारब्धुम इष्टः कहा ग्रंथ, नहीं समझे। उस ग्रंथ की परिसमाप्ति की कामना करने वाला कौन हुआ? ग्रंथकार विश्वनाथ। और उनके तो वो क्या कर रहे हैं? वो मंगलाचरण कर रहे हैं। तो वाग देवता का वाग देवता का ही क्यों कर रहे हैं? वाग देवता यानी
वाणी के
देवता, वाणी की अधिष्ठात्री देवता सरस्वती, उन्हीं का क्यों कर रहे हैं? क्योंकि उन्हीं का करना उचित है। क्यों, समझे कि नहीं? क्योंकि वही समुचित हैं। क्योंकि वो वो हाँ समुचित इष्ट देवता क्यों? क्योंकि वो वांग्मय के अधिष्ठात्री के रूप में अधिकृत हैं। वांग्मय अधिकृतया, वांग्मय के अधिष्ठाता के रूप में वो अधिकृत हैं। इसीलिए सरस्वती देवता के सामुख्य को, सामुख्य का मतलब उनकी प्रसन्नता को, उनका मुख प्रसन्न हो जाए। इसलिए आधत्य माने करोति, कर रहा है, उनके मुख को प्रसन्न कर रहे हैं। समझेगा नहीं? मंगलाचरण करेंगे, उनकी स्तुति करेंगे, उनका मुख कमल प्रसन्न हो जाएगा, खिल जाएगा। नहीं समझे? इसलिए सामुख्यम का मतलब क्या है? प्रसन्न मुखत्व को आधत्य माने कर रहे हैं। कौन? विश्वनाथ जी कर रहे हैं। समझे कि नहीं? तो प्रार्थना कर रहे हैं।
शरदिन्दु सुंदर
क्या है प्रार्थना? क्या है मंगलाचरण? तो सरदिंदु सुंदर रुचिश्चेतसी सामे गिराम देवी अपहृत्य तमः संततम अर्थान अखिलान प्रकाशयतु। तो यहाँ पर क्या है? सा मे गिराम देवी, सा देवी, वो देवी वो देवी कौन है? सरस्वती, जो वांग्मय की क्या है? अधिष्ठाता है, जो वाणी की अधिष्ठात्री है, वो देवी मे चेतसी मेरे चित्त में। क्या करें? तम को, जो व्याप्त तम है उसको हटा करके समस्त अर्थों को प्रकाशित करें। अब वो देवी का विशेषण है शरदिंदु सुंदर रुचि। तो शरतकालिक जो इंदु, उस इंदु के तुल्य, उस इंदु के तुल्य, जो इंदु माने चंद्रमा, शरतकालिक चंद्रमा जिस प्रकार से शुभ्र माने सफ़ेद श्वेत वर्ण का होता है, धवल कांति वाला होता है, उसी प्रकार से सुंदर धवल कांति है, रुचि माने कांति, छवि, शोभा, सौंदर्य है जिनका इस प्रकार की वे वाणी के अधिष्ठात्री देवता। बात समझ में कि नहीं? घन इव श्याम घन श्याम, घन के समान श्याम, उसी प्रकार से इंदु इव, या इव के इव जो है वो उपमाना ने सामान्य वचन से समास हो गया है। तो शरतकालिक जो इंदु, उस इंदु के तुल्य सुंदर रुचि वाली, सुंदर कांति शोभा वाली, समझे कि नहीं समझे? सुंदर सौंदर्य वाली कौन? वो वो सरस्वती देवी। वो क्या कर, गिराम देवी, गिराम माने वाणी की देवी। मैं मैं चेतसी, मेरे चित्त में, मैं मतलब मेरे चित्त में, मेरे चित्त में संतत माने फैले हुए, संतत माने फैले हुए, तमह माने अज्ञान को, अंधकार को, तमह यानी अज्ञान रूपी अंधकार को अपहृत्य हटा करके, संततम माने फैले हुए अंधकार रूप, अंधकार रूपी अज्ञान को अंगा, अरे अज्ञान रूपी अंधकार को क्या करें, हटा दें और अखिलान अर्थान प्रकाश हेतु संपूर्ण अर्थों को प्रकाशित करें। वो अर्थ जिनसे हमारा जीवन निर्वाह हो सके, हमारा काव्य निर्वाह हो सके, समझे कि नहीं, मुक्ति आदि मिल सके। तो ये जो जितने भी अर्थ हैं, उपयोगी अर्थ हैं, सारे उपयोगी अर्थों को वो क्या करें, हमारे हृदय में प्रकाशित कर दें। चेतसी माने
चित्त में, हृदय में, चेतसी माने चित्त में, हृदय में, समझे कि नहीं? चलो, संतत माने फैला हुआ अथवा संतत माने लगातार, दोनों अर्थ हैं इसके। बात समझ में आ गई कि नहीं? तो शरदिन शरतकालिक इंदु के तुल्य, ये शरतकालिक इंदु से क्या किया जा रहा है? उनकी उपमा दी जा रही है। बात समझ में आई कि नहीं? और यहाँ एक बात ये भी है, शरतकालिक इंदु से क्यों तुलना की जा रही है? क्योंकि चंद्रमा भी तो क्या करता है? घटपटादि अर्थों को प्रकाशित करता है और लोगों के हृदय को, हृदय माने में आनंद उत्पन्न करता है। ऐसे ये भी अज्ञान रूपी अंधकार को हटा देंगी, ज्ञान रूपी प्रकाश को करेंगी तो क्या होगा? माने हृदय में आनंद नहीं होगा, फिर आनंद उत्पादकत्व भी है और हृदय में प्रकाशकत्व भी, अर्थ प्रकाशकत्व भी है। चंद्रमा भी घटपटाद्यर्थों को प्रकाशित करता है कि नहीं करता है?
एक बार सुनिए ना
और क्यों कर ताकि उससे प्रकाशित होता है तो फिर लोग अपने अपने रास्ते इत्यादि जा पाते हैं, समझे कि नहीं? लोक व्यवहार सिद्ध होता है और हमारे हृदय में भी सभी पदार्थ प्रकाशित हो जाएंगे, हम लोग भी लोक व्यवहार कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे? बात समझ में है कि नहीं? हाँ बताओ।
जैसे अपहृत तमा कह दे अगर ये कह दिया अपहृत तमा प्रकाश की कोई ज़रूरत ही नहीं कहने की शब्द की क्योंकि
हाँ नहीं, तम को अपहरण करके फिर क्या करें? दोबारा तम भर दें? नहीं भाई, अर्थों को प्रकाशित करें।
लेकिन शिवाजी अगर तम का भाव रहेगा तो प्रकाश अपने आप ही रहेगा या फिर प्रकाश रहेगा तो तम का भाव
ठीक है, तो कभी हृदय है, बोलने में क्या दिक्कत है? नहीं समझे? ऐसा बोलने में कोई समस्या है क्या? ऐसा कोई नियम तो नहीं है ना कि मतलब अगर लिख दिया तो अब क्या करें वो नहीं, मतलब अगर एक बार लिख दिया तम को हरण करें, तम को हरण करके फिर क्या करें? तो ठीक है, तम हरण करें, ये भी हो सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बात समझ में आई कि नहीं? और दूसरी बात क्या है कि आ, मतलब केवल तम हरण कर दिया तो उसके बाद उसके बाद मुक्ति भी तो प्रदान करनी है। पाप हटा दिए तो फिर फिर क्या, फिर यहीं पड़े रहे? नहीं, मुक्ति भी तो देनी है। तो दोनों बातें बोल दिया अगर तो कोई समस्या नहीं है। बात समझ में आई कि नहीं?
अस्य ग्रन्थस्य काव्याङ्गतया
तो अब देखो, हाँ अब बता रहे हैं कुछ नहीं, वही मंगलाचरण की बात है। मंगलादीनी मंगलांतानि च शास्त्राणि प्रथन्ते वीर पुरुषाणि च भवन्ति और अध्येतारश्च प्रवक्तारः भवन्ति। तो भाष्यकार ने ये कथन किया। अब समस्या शंका क्या है थी आपकी कि मंगलाचरण तो पहले होना चाहिए, शुरू में होना चाहिए, यहाँ कैसे? तो भाई बात यह है कि जो मूल ग्रंथ है वो यहीं से शुरू हो रहा है, पहला सूत्र यही है। अब वो व्याख्या में मंगलाचरण क्यों नहीं किए? तो सोचे होंगे दो लाइन बाद चलो सूत्र में है ही तो क्या करना, व्याख्या में क्यों करें? नहीं तो पता चला पहले व्याख्या में मंगलाचरण करें चार, फिर इसमें करें, उसकी व्याख्या करें, तो कोई बात नहीं। और एक तो ये बात है, दूसरी बात क्या है, मंगलादीनी में आदि शब्द जो है आदि अवयव का वाचक नहीं है कि मंगलाचरण आदि अवयव ही होना चाहिए, समझ गए कि नहीं?
तद सामूहिक के लिए।
उसके समीप में हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, हम आपको उदाहरण बताए थे।
अष्टाध्यायी में
जैसे एक नियम है, क्या हाँ अष्टाध्यायी में ही देख लो।
अध्याय में
वृद्धिरादई है मंगलार्थक है, शुरू में है, मान लो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन भूवादेव धातवा जो है वो मध्य में नहीं है।
आदि में मध्य का और अंत
भूवादेव धातवा उसके पहले अध्याय में ही एक दो पाद छोड़ करके तीसरे पाद में भूवादेव धातवा ले लो।
प्रथम
अब बताओ वो मंगलार्थक वहाँ पर वकारो मंगलार्थ प्रयुज्यते भाष्यकार ने कहा, कैसे हो सकता है? तो तो कहते हैं वो पास में ही तो है, पहले अध्याय में ही तो है ना दूसरे पाद, तीसरे पाद में। तो शुरू में ही मान लिया जाएगा, आदि मंगलाचरण मान लिया जाएगा। नहीं समझे? ऐसे ही अगर आप शिव समरिष्ट से करे करके क्या सूत्र है, चौथे अध्याय के लास्ट में है तो वो तो ठीक मध्य में है, लेकिन अंतिम वाला जरा देखो, अंतिम वाला देखो। आ आ सूत्र है, अष्टाध्यायी का अंतिम सूत्र अ आ है, उसमें तो मंगलाचरण नहीं है, कहाँ पर है? उसके दो चार सूत्र ऊपर नोदात्त सुरतोदय मगार के काश्यप गालवानाम करके उसमें उदय शब्द का प्रयोग किया, वहाँ पर शब्द का प्रयोग कर सकते थे, उसका मतलब है पर में, बाद में, तो उदय का प्रयोग क्यों किया पर के लिए? उन्नति दिखाने के लिए, मंगलाचरण के लिए, शुभ दिखाने के लिए, तो वो तो एकदम अंतिम में नहीं है। तो इसीलिए मंगलादि मंगला मध्य मंगल मध्यान्ह मंगलांतानि में जो है आदि मध्य और अंत शब्द स्वसमीप के वाचक हैं, या आसपास में भी हो तो भी चलेगा। जैसे एक प्रमाण हम आपको दिए थे द्वंद्वादौ द्वंद्व मध्य
द्वंद्वान्ते च श्रीमाणपदम
प्रत्येकम अभिसंबध्यते नियम है, द्वंद्व के आदि में, द्वंद्व के मध्य में और द्वंद्व के अंतिम में सुना गया पद। अब समस्या क्या है कि प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्र प्रथमा ये आदि का उदाहरण है, मध्य का उदाहरण है अंतः शब्द से अंक की विधि इत्यादि करके, और अंत का उदाहरण है, ये आदि का नहीं, आदि का तो वो है अधिसिंहस्थासाम कर्म है, और अंत का जो है वो प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्र प्रथमा इसमें अंतिम में है। अब बात यह है कि अंतिम में कहाँ है, देखो जरा, प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा में द्वंद्व कहाँ तक हुआ है? द्वंद्व वचन तक हुआ है। प्रातिपदिकार्थश्च लिंगंच परिमाणंच या परिमाणश्च वचनंच, अब यहाँ तक केवल द्वंद्व वचन तक ही हुआ है। कहाँ तक हुआ है? परिमाणंच वचनंच इति वचनानि, तो द्वंद्व तो वचन तक हुआ, द्वंद्व का अंतिम तो वचन है, द्वंद्व का अंतिम मात्र ही नहीं, मात्र के साथ तो तत्पुरुष होता है। तानी एव इति मात्रम वचन मात्रम, मयूरवंश का आदेश तत्पुरुष होता है। तो बताओ अंतिम है वहां द्वंद्व का अंतिम है मात्र, वचन है ना अंतिम, तो सबके साथ अन्वय किसका होगा? वचन का, मात्र का होता है, लेकिन कैसे हो पाएगा? तो उसका अंतिम मतलब अंतिम के समीप, वचन के समीप में जो मात्र है उसका अन्वय होता है। अधि सिंह स्थासाम कर्म में अधि के साथ में द्वंद्व ही नहीं है, सिंह स्थाउरास में द्वंद्व है, अधि का अन्वय तो होता है, लेकिन अधि तो द्वंद्व का आदि अवयव नहीं है, तो कैसे होगा? तो उसके आदि के समीप में ले लेना है, समझ गए कि नहीं? ऐसे ही तो यहाँ पर भी हमको आदि मध्य और अंत से तत्समीप में ले लेना है, तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा और कोई शंका?
चलो तो ये तो हमारा मंगलाचरण हो गया। मंगलाचरण के विषय में सामान्य और मंगलाचरण दो तीन प्रकार का जो भी होता हो आप लोग देख लेना अपना, ठीक है। अब कहते हैं कि ऐसे ग्रंथस्य काव्यांगतया काव्य फलैरेव फलवत्वम। तो देखो, अंग और अंगी दो चीजें हैं। नियम क्या है? प्रयोजनम अनुद्देश्य,
मंदोपि न प्रवृत्ति।
हाँ, प्रयोजनम अनुद्देश्य मंदोपि न प्रवर्तते। प्रयोजन के बिना मंद की भी प्रवृत्ति नहीं होती। तो कोई विद्वान आदमी है बताओ, वो अगर वो बिना प्रयोजन के कुछ लिखेगा पढ़ेगा तो फिर प्रयोजन बताना पड़ेगा। अब आपको पता ही है, सिद्धार्थम सिद्ध संबंधम श्रोतुम श्रोता प्रवर्तते शास्त्रादौ तेन वक्तव्यः संबंधः सप्रयोजनः अथवा विषय संबंध अधिकारी और सुना ही अनुबंध चतुष्टय, जिनमें और कुछ न बताओ प्रयोजन तो जरूर बताओ, बिना प्रयोजन के तो मूर्ख की भी प्रवृत्ति नहीं होती। इसलिए प्रयोजन की बात करेंगे। तो ये प्रयोजन क्या है? तो देखो नियम क्या है, अंगिनः फलेन एव अंगस्य फलवत्वम। क्या नियम क्या है? अंगिनः फलेनैव अंगस्य फलवत्वम। अंगी के फल से अंग फलवान होता है। अंगी मतलब क्या है? अंगी यानी मुख्य, अंगी मतलब मुख्य, और अंग यानी, अंग माने उपकारक, अंग माने उपकारक, और अंगी माने मुख्य अथवा उपकार्य, उपकार्य अथवा प्रधान। क्या है?
उपकारी नहीं होगा। उपकारी
उपकारी नहीं, उपकार्य अथवा प्रधान। और अंगी यानी उप, अंग माने उपकारक और गौण। समझ गई कि नहीं? अंगी यानी जैसे राजा, जैसे, और अंग यानी उसके नौकर चाकर, ठीक है। अब ये बताओ, ये सारे अंग, नौकर चाकर, उपकारक, गौण, ये सब किसके लिए होते हैं? प्रधान के लिए, अंगी के लिए। तो अंगी का फल सिद्ध करने के लिए होते हैं ना भाई। माने अगर सैनिक जीत गए तो राजा जीत गया, अब अगर राजा जीत गया तो सैनिक जीत गए कि नहीं जीत गए? तो सैनिकों का कोई अपना जीतना प्रयोजन तो नहीं है। मुख्य प्रयोजन किसका? अंगी का। अंगी के फल से अंग भी फलवान होते हैं। तो यहाँ अंगी कौन है? यहाँ काव्य अंगी है। काव्य क्या है? अंगी यानी मुख्य है, प्रधान है। और ये जो ग्रंथ है, ये जो, ये क्या है? ये अंग है काव्य का। ये ग्रंथ क्या है? काव्य का अंग है। काव्यांगतया अस्य ग्रंथस्य, यह ग्रंथ काव्य का, और काव्य क्या है? अंगी है। यह ग्रंथ काव्य का अंग है और काव्य अंगी है। तो काव्य के फल से ही, फलों से ही यह ग्रंथ भी फल वाला हो जाएगा। समझे कि नहीं?
इस ग्रंथ के
काव्यांगतया काव्य का अंग होने से
काव्य का फल क्या होगा?
काव्य का फल अभी बताएंगे। काव्य के फलों से ही यह ग्रंथ भी फलवान हो जाएगा। इति माने इसलिए काव्य फलानि आह, काव्य के फलों को आह माने कथयति, काव्य के फलों को कह रहे हैं। नहीं समझे?
जी
अब यहाँ काव्य फलैरेव फलवत्तम में फल के बाद में कौन सी विभक्ति है? तृतीया। काव्य फल ही में फल के बाद कौन सी विभक्ति है? तृतीया विभक्ति। और तृतीया विभक्ति का अर्थ क्या है? अभेद।
जैसे हिला दे के मन खत्म।
क्या है? अभेद। क्या है?
अभी
जैसे ह्लादैकमयीम तो ह्लादेन एकम, एकमयीम। ह्लादा भिन्न एकम वस्तु प्राचुर्येण प्रस्तुतम यत्र, वहाँ ह्लाद ही है एक वस्तु। समझे कि नहीं? ऐसे ही जैसे धान्येन धनमय ग्राम तो धान्य ही धन है वहाँ पर।
भाई जी एक से भाई जी एक से आप कैसे कहेगा एकम प्राचुर्यम करके ये
अथवा वो तो मयट प्रत्यय होता है ना, तत्प्रकृत वचने मयट से तो प्राचुर्य अर्थ में नहीं होता मयट। प्रकृत वचन माने प्राचुर्येण प्रस्तुतम, इस प्रकार से अर्थ निकलता है उसका मयट प्रत्यय के द्वारा। एक माने एक वस्तु, जहाँ प्राचुर्य से प्रस्तुत एक वस्तु कौन? लाद। लादेन एक में लादा भिन्न एक वस्तु वहाँ, दूसरा कोई नहीं। ऐसे प्रकृत्या चारु में क्या है? उस प्रकृति से चारु मतलब नहीं, प्रकृति ही चारु है उसकी, स्वभाव ही सुंदर है। गोत्रेण गार्ग्य, गोत्र से गार्ग्य ना, गोत्र ही गार्ग्य है, वहाँ अभेद में तृतीया हो जा रही है। किसमें?
अभेद में तृतीय
तृतीया हो रही है। तो वो अभेद में तृतीया कौन करता है?
प्रज्ञादिव्य संख्यान
प्रकृत्यादिभ्य उपसंख्यानम। जहाँ किसी तृतीया ना हो सके वहाँ इस वार्तिक से तृतीया होती है। नामना सुतीक्ष्ण चरितेन दांतः, नाम से सुतीक्ष्ण है मतलब उसका नाम ही सुतीक्ष्ण है, चरित से दांत है ना, चरित ही दांत है उसका, चरित ही दांत है, समझे कि नहीं? दांत माने दम युक्त, समदम, दम माने क्या है? बाह्य इंद्रियों का निग्रह है, सम अंतरिंद्रिय मन का निग्रह है। चलो तो ऐसे ही है, देख लेना जाके। चलो तो ये ग्रंथ क्या काव्य का अंग है, तो काव्य के फलों से ये ग्रंथ फलवान होगा, इसलिए काव्य के फलों को बता रहे हैं। चलो ये समझ गए कि नहीं? और इसको जो पढ़ने का इच्छुक है वो व्यक्ति, वो क्या होगा? वो अधिकारी हो जाएगा। इच्छुक जो है, अब इच्छुक ही नहीं है तो अधिकारी कहाँ से हो जाएगा? इच्छुक तो होना चाहिए, ज्ञासु होना चाहिए, और थोड़ा व्याकरण इत्यादि पढ़ के आया हो, नहीं आया हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, अनुवाद इत्यादि सीखा हुआ हो कम से कम। और, और आ, जैसे संबंध की बात करते हैं, दो संबंध होते हैं, एक होता है प्रतिपाद्य
प्रतिपादक
प्रतिपाद्य प्रतिपादक भाव, ये एक संबंध है। और दूसरा संबंध क्या होता है? साध्य, साध्य साधन भाव, ये दो संबंध होते हैं, ठीक है।
साधन।
प्रतिपाद्य क्या है? प्रतिपाद्य इस ग्रंथ में जो इस ग्रंथ की विषय वस्तु है, काव्य का स्वरूप है, गुण दोष रस अलंकार सब कुछ है, ये प्रतिपाद्य है। और प्रतिपादक कौन है? यह ग्रंथ है। तो ग्रंथ और विषय के मध्य में कौन सा संबंध होता है?
प्रतिपाद्य।
ग्रंथ और विषय के मध्य में कौन सा संबंध होता है?
प्रतिपादक प्रतिपादक।
प्रतिपाद्य प्रतिपादक भाव। फलों की सिद्धि कौन कराता है? ग्रंथ कराता है। तो ग्रंथ, ग्रंथ समझे कि नहीं? जो प्रयोजन है, प्रयोजन, विषय संबंध अधिकारी तो प्रयोजन भी तो है। प्रयोजन की सिद्धि कौन कराता है? ग्रंथ। तो ग्रंथ क्या है? साधन है। और प्रयोजन क्या है? सा, साध्य है। ग्रंथ उसका साधन है। तो ग्रंथ और प्रयोजन के मध्य में देखेंगे तो साध्य साधन भाव संबंध होगा। हर जगह आप याद रखना अनुबंध चतुष्टय में ग्रंथ और विषय का प्रतिपाद्य प्रतिपादक भाव, ग्रंथ और प्रयोजन का साध्य साधन भाव संबंध होता है। समझ गए कि नहीं?
ग्रंथ और प्रयोजन का प्रयोजन जो बताएँगे प्रयोजन उसका।
भाई ग्रंथ से ही प्रयोजन सिद्ध होंगे ना। समझे कि नहीं? तो ग्रंथ और प्रयोजन में क्या है? साध्य साधन भाव है। ग्रंथ क्या है? साधन है। प्रयोजन प्रयोजन जो है वो साध्य है। समझ गए कि नहीं? तो ये बात सामान्य है, इसको आप याद रखिएगा। तो इस प्रकार से ये ग्रंथ निष्फल है क्या? नहीं, ग्रंथ निष्फल नहीं है। ये प्रयोजन है इसका। कौन सा प्रयोजन? जो काव्य का प्रयोजन, वही इसका भी प्रयोजन है, क्योंकि ये ग्रंथ काव्य का अंग है। और अंगी कौन हुआ? काव्य। काव्य के प्रयोजन जो भी हैं, वही इसके भी हैं, क्योंकि अंगी के प्रयोजन से ही अंग भी फल वाला होता है। इसलिए काव्य के मुख्य के फलों को बता देंगे, इसके भी फल अपने आप ही सिद्ध हो जाएँगे।
स्वतः ही इसके फल हो जाएँगे।
समझ गए कि नहीं? तो काव्य फलानी आहा, काव्य के फलों को बता रहे हैं। क्या है काव्य के फल भाई? तो चतुर्वर्ग फल प्राप्ति सुखादल्पधियामपि काव्यादेव यतस्तेन तत्स्वरूपम निरूप्यते। समझ गई कि नहीं? चतुर्वर्ग फल प्राप्ति जो है ये काव्य का प्रयोजन है। काव्यात एव, काव्य से ही, काव्यात एव माने हम्म काव्य से ही।
काव्य से ही।
समझ गए कि नहीं? क्या होता है? चतुर्वर्ग फल प्राप्ति होती है। चतुर्वर्ग से क्या लेना है?
धर्मार्थ काम मोक्ष।
धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। ठीक है। चतुर्वर्ग फल की प्राप्ति किससे होती है? काव्यात एव काव्य से ही होती है। यतः माने चूंकि, यतः माने चूंकि काव्य से ही चतुर्वर्ग फल प्राप्ति होती है। तेन माने अतः, तेन माने अतः तत्स्वरूपम माने काव्य का स्वरूपम निरूप्यते यानी बताया जा रहा है।
काव्य निरूप्यते ये क्या है?
निरूप्यते यानी बोधित किया जा रहा है। जैसे पाठः पठ्यते, पाठ पढ़ा जा रहा है, नहीं समझे? जलम पीयते, भोजनम खाद्यते, तथैव काव्य स्वरूपम निरूप्यते, निरूपण किया जा रहा है।
निरूपण किया
समझ गए कि नहीं? सुखात, सुख से ही, अल्पधियामपि, कम बुद्धि वालों को भी, अपि लिखा है ना, अपि
अपि मतलब भी।
विद्वान भी विद्वान।
माने विद्वानों को भी ले लेना है, ऐसा नहीं कि विद्वानों को कठिनाई से प्राप्ति होती है ना। सुखात अल्प धियाम अपि, अल्प बुद्धि वालों, अल्प है धी जिनकी, और जिनकी बड़ी धी है, बुद्धि ज्यादा है, तो बहुबुद्धि वालों को भी क्या होता है, सुख से ही, काव्य से ही चतुर्वर्ग फल की प्राप्ति हो जाती है।
सुख
यतः माने तेन माने तत् माने काव्य के स्वरूप को, हाँ यतः माने चूंकि तेन अतः तत्काव्य के स्वरूप को निरूपण कर रहे हैं।
चूँकि इसलिए काव्यस्य स्वरूपं
सुखात माने सुख से ही, काव्य काव्य से सुख से ही अल्प बुद्धि वालों को भी चतुर्वर्ग फल प्राप्ति हो जाती है। समझ गए कि नहीं? तो इसलिए जब काव्य से हो जाती है तो ये काव्य का अंग है, इससे भी होगी, इससे भी ये भी काम करेगा कि नहीं करेगा भाई? तो ये ग्रंथ निष्फल है, तो निष्फल नहीं, इसका मतलब इसको पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए? चलो, तो अब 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 बात यह है कि ये सूत्र में तो आपने लिख दिया, दूसरा सूत्र है, दूसरे सूत्र में लिख तो दिया होती है, कैसे होती है तो बताए नहीं, उसको व्याख्या करेंगे कैसे होती है।
चतुर्वर्ग फल प्राप्ति
तो देखो ही शब्द लिखा है, चतुर्वर्ग फल प्राप्तिर ही, ही का मतलब है पूर्व कहे हुए को दिखा रहे हैं, पूर्व कथितम दर्शयति। ही का मतलब क्या होता है?
पूर्व जो बताया है
निश्चय
पूर्व कथितम दर्शयति, पूर्व में कहे हुए को माने उसको सिद्ध कर रहे हैं, युक्तिया प्रदर्शयति, युक्तियों के द्वारा उसको सिद्ध कर रहे हैं कि वो अनुपपन्न नहीं है, उपपन्न है, उसको युक्तियों के द्वारा उसकी उपपत्ति कर रहे हैं।
दर्शित कर रहे हैं। सिद्ध
क्या कर रहे हैं?
युक्तियों द्वारा उपपत्ति।
उपपत्ति मतलब उपादनम, उसको सिद्ध करना, बनाना उसको।
हाँ सिद्ध।
तो देखो चतुर्वर्ग फल की प्राप्ति ही मतलब वही उपपत्ति कर रहे हैं, काव्यतः काव्य से होती है। कैसे होती है? तो देखो रामादिवत प्रवर्तितव्यम, रामादिवत, क्योंकि जब रामायण पढ़ेंगे समझ आएगा कि राम की तरह हमको व्यवहार करना चाहिए।
प्रवर्तितव्यम
तो कृत्य, कृत्य में प्रवृत्ति करा दी, क्या करा दी?
कृत्य में प्रवृत्ति।
और न रावणादिवत, रावण की तरह हमको अकृत्य करने नहीं चाहिए। तो अकृत्यों से क्या कर दी? निवृत्ति। कृत्य मतलब करने योग्य जो धर्माचरण है, करने योग्य, <clears throat>
कृत्य और अकृत्य।
हाँ इत्यादि कृत्य अकृत्य। कृत्य मतलब धर्माचरण जो कि वेद में विहित है, अकृत्य यानी अधर्माचरण जो कि वेद में निषिद्ध है। तो काव्य क्या करता है? कृत्यों में प्रवृत्ति कराता है, अकृत्यों से समझे कि नहीं, पाप से निवृत्ति कराता है, उसका उपदेश करता है। निवृत्ति का उपदेश कौन करता है? काव्य ही करता है। नहीं समझे? कृत्य में प्रवृत्ति, अकृत्य से निवृत्ति का उपदेश कौन करता है? तो उपदेश के द्वारा, उपदेश के द्वारा जब उपदेश करेगा काव्य हम मानेंगे, क्योंकि काव्य सरसता से करता है ये उपदेश। जैसे कांता नहीं होती, कांता के तुल्य, सम्मित माने तुल्य, कांता सम्मित माने कांता के तुल्य, जैसे कांता सरसता का आपादन करके और अपने प्रति अभिमुख करके प्रवृत्त करा करके स्वाभिमुखी कृत्य और अब जिधर चाहती उधर लगा देती है, तदवत काव्यमपि सरस्ताम आपाद्य, सरसता का आपादन करके और जिधर चाहता है उधर प्रवृत्ति निवृत्ति सब करवा देता है कि नहीं करवा देता है। तो इसीलिए सुप्रतीता एव, ये बात तो प्रतीत है, प्रतीत माने प्रसिद्ध ही है, ये बात तो बड़ी स्पष्ट है, प्रसिद्ध है। इसीलिए हम काव्य के स्वरूप को बताएँगे, समझे कि नहीं?
उपदेश द्वारेण मतलब उपदेश के द्वारा।
और क्या काव्य, काव्य उपदेश करता है, काव्य जो है इसका उपदेश करता है कि कृत्य में प्रवृत्ति हो, अकृत्य से और क्या, रामाधिपत प्रवर्तितव्यम न रावणाधिपत। तो जब ये होगा तो चतुर्वर्ग रूपी फल की प्राप्ति हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? चतुर्वर्ग धर्म अर्थ काम मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, समझे कि नहीं? क्योंकि ये, ये समझ गए कि नहीं समझे? रावण की तरह दूसरे की धारा का हरण नहीं करना है, राम आदि की तरह पिता आदि की आज्ञा का पालन करना है, समझ गए कि नहीं? तो अब जैसे वेद वाक्यों को करने से क्या होता है, धर्म मिलता है, वैसे यहाँ पर भी जो है काव्य में जो स्मृ-, जो चीजें माने कृत्य जो प्रतिपादित किए गए हैं उनको करने से भी धर्म की प्राप्ति होती है, समझ गए कि नहीं? उक्तंच भामहेन, भामह ने भी कहा, भामह ने क्या कहा भाई? धर्मार्थ काम मोक्षेषु वैचक्षण्यम कलासु च करोति कीर्तिम प्रीतिं च साधु काव्य निषेवणम। समझ गए कि नहीं? देखो यहाँ पर प्रश्न पूछा जो गया था उस, उसमें उत्तर में क्या था? सात, और वैसे लिखे कितने हैं? चार। एक धर्मार्थ काम मोक्ष पहला, कला दूसरा, अकीर्ति और प्रीति, टोटल चार। वैसे धर्म अर्थ काम को कर दो कितने?
चार कर दो।
चार कर दो तो टोटल हो जाएँगे सात। समझ गए कि नहीं? तो सात प्रयोजन भामह ने काव्य के बताए हैं। धर्म में वैचक्षण्य, धर्म अर्थ काम और इन सब में क्या हो जाता है?
मोक्ष।
वैचक्षण्य है।
निपुणता।
हाँ, वैचक्षण्यम निपुणता, नहीं समझे? इन सब में धर्म की निपुणता का मतलब यही है कि उसकी प्राप्ति हो जाए और क्या धर्म इत्यादि की, समझे कि नहीं? तो विचक्षणत्व का मतलब तो पांडित्य ही होता है, विद्वान होना, पंडित होना, निपुण होना, समझ गए कि नहीं? तो धर्मा, धर्म विषयक आपको वैचक्षण्य मिलता है, अर्थ विषयक वैचक्षण्य मिलता है। वैचक्षण्य मतलब ये भी है कि आप अलग हो जाते हैं सबसे, धर्म हो जाता है ना आपके पास, तो धर्म के विषय में विचक्षणत्व आ जाता है, अर्थ के विषय में आ जाता है, काम और मोक्ष के विषय में आ जाता है, कलाओं में विचक्षणता माने वही निपुणता आ जाती है, कीर्ति और प्रीति को उत्पन्न करता है कौन? काव्य का निषेवण। काव्य का निषेवण माने सेवन, काव्य का सेवन जो है ये करता है, किसको करता है? कीर्ति और कीर्ति और प्रीति को उत्पन्न।
सेवन मतलब काव्य लिखना या काव्य सुनना।
सेवन मतलब काव्य को करना, काव्य सुनना, काव्य पढ़ना, काव्य लिखना, काव्य में प्रयत्न करना, ये जो कुछ काव्य का मनन चिंतन इत्यादि करना, ये सब काव्य का क्या है? निषेवण है, काव्य का सेवन है। नी उपसर्ग लगा हटा दो तो क्या होगा? सेवन, काव्य का सेवन, समझे कि नहीं?
सेवन श्रवणादि अनुष्ठानम।
ऐसी व्याख्या में लिखा है
हाँ निषेवण मतलब श्रवणादि अनुष्ठान और क्या? सुनना, मनन करना, उसको लिखना, पढ़ना, सब कुछ क्या है? निषेवण है काव्य का। और ये काव्य का निषेवण यदि आप करते हैं तो कीर्ति और प्रीति उत्पन्न होती है। और धर्म, अर्थ और काम मोक्ष के जो उपाय हैं, जो मोक्ष के उपाय क्या हैं? जो कुछ भी उपाय हैं ब्रह्म विद्यादि, वो सारी चीज़ों में हमको क्या प्राप्त होती है? विचक्षणता प्राप्त होती है, निपुणता होती है और कलाओं में चतुष्षष्टि कलाएँ हैं, उनमें भी क्या होती है? निपुणता प्राप्त, समझ गई कि नहीं? लेकिन साधु होना चाहिए। अब ये साधु दो तरफ़ से है। साधु दो में जुड़ेगा, काव्य में भी जुड़ेगा और साधु करोति में भी जुड़ेगा। साधु का मतलब क्या है? सम्यक, अच्छे से। अब अगर साधु को काव्य में जोड़ेंगे तो इसका मतलब अच्छा काव्य होना चाहिए। दुष्ट काव्य होगा तो हमको भी दूषित कर देगा। तो इसलिए, है?
काव्यम उपसनीयम
उपहसनीयम वाला अलग है। काव्य में जो है दुष्ट काव्य भी हो सकता है, बनारसी काव्य भी हो सकता है। मतलब नहीं नहीं, ऐसा नहीं, वो अच्छा ही होता है, लेकिन कुछ ऐसे कवि भी हैं जो अश्लीलता की चरम सीमा को पार कर देते हैं।
दुष्ट का।
तो अगर ऐसा काव्य होगा तो वो क्या करेगा? बुद्धि भ्रष्ट करेगा। नहीं समझे? तो ऐसा ऐसा वो साधु नहीं, असाधु काव्य है, ऐसा काव्य नहीं लेना है। समझ गए कि नहीं? दूसरी बात यह है कि साधु काव्य में भी जोड़ सकते हैं, साधु करोति में भी। साधु माने सम्यक प्रकारेण, सम्यक रूपेण। यदि कोई अच्छे से काव्य का निषेवण करता है, सम्यक रूप से करता है, तभी जाके उसको ये सब कुछ प्राप्त होगा, अन्यथा ये कुछ भी प्राप्त नहीं होगा। समझ गए कि नहीं? चलो, ये बात स्पष्ट है कि नहीं? अब कहते हैं कि किंच, अब इस बात को और भी बढ़िया तरीके से बता रहे हैं, सीधे सीधे डायरेक्ट। जैसे क्या था कि काव्य से तो हमको सिर्फ़ कर्तव्य कर्तव्य का ज्ञान होगा, ये पता चलेगा कृत्य करना चाहिए, अकृत्य नहीं करना चाहिए, लेकिन डायरेक्ट तो धर्म नहीं मिल रहा भाई। काव्य सीधे धर्म दे रहा है क्या? काव्य तो उपदेश दे रहा है, उपदेश के द्वारा बोला था ना, सीधे कहाँ, सीधे कहाँ? तो कहा सीधे करा रहे हैं अभी देखो। काव्य तुम इधर उधर वाला क्यों ही काव्य लेते हो? तुम काव्य ऐसा पकड़ो, स्तुति। काव्य माने क्या पकड़ लो? अब बताओ, स्तुति करोगे तो क्या होगा? सीधे मिलेगा धर्म कि नहीं मिलेगा? क्या समझे? काव्य मतलब स्तुति। स्तुति रूप काव्य भी तो होता है। भगवान नारायण के चरणारविंद की स्तुति, भगवान नारायण के चरण कमलों की स्तुति। स्तुति रूपी काव्य पकड़ोगे तो उस काव्य को सुनने पढ़ने से करने से क्या होगा? सीधे धर्म की प्राप्ति होगी। सीधे, बात समझ में आई कि नहीं? सीधे क्या होगी?
किंच मतलब
किंच का मतलब है डायरेक्ट कथन, डायरेक्ट सिद्धि बता रहा है, साक्षात सिद्धि। पहले क्या बताई थी? द्वारा सिद्धि। चतुर्वर्ग फल की प्राप्ति पहले उपदेश के द्वारा बताई थी, अब चतुर्वर्ग की सिद्धि साक्षात बता रहा है। नहीं समझे?
अरे काव्यात लिखाना, काव्य से किंच का मतलब है कुछ और दिखाना होता है तो किंच लगा देते हैं। नहीं समझे कि भगवान काव्य से धर्म की प्राप्ति भगवान नारायण चरणारविंद चरण कमलों के स्तव यानी की स्तुति करना, उनके गुणगान करना, नहीं समझे, भगवान के गुणों का गान करना, इस आ, सुनना, उस गान को सुनना, तो इत्यादि के द्वारा साक्षात काव्य से धर्म की प्राप्ति होती है। साक्षात काव्यात धर्म प्राप्ति, काव्य से धर्म की प्राप्ति होती है। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? इस बात में प्रमाण दे रहे हैं कि एक शब्द, अगर एक शब्द भी सुप्रयुक्त अच्छे से प्रयोग कर लिया जाए, माने अच्छे से प्रयोग कर लिया जाए का मतलब क्या है कि उसमें व्याकरण का कोई विरोध, व्याकरण का विरोध नहीं होना चाहिए और रस वाला हो, सुप्रयुक्त तभी कहा जाएगा। ऐसे थोड़े सुप्रयुक्त माने हम तुम कुछ बोल दे रहे हैं, ये सब सुप्रयुक्त नहीं है। काव्य में प्रयोग होना चाहिए और रस, रसयुक्त, और कैसा हो, व्याकरण से विरुद्ध नहीं हो, व्याकरण से विरुद्ध नहीं होना चाहिए, व्याकरण के अनुकूल, व्याकरण से बना हुआ और रस वाला सुप्रयुक्त मतलब काव्य में अगर वो प्रवेश प्रयोग किया गया है, काव्यांतर निवेशित किया गया है, समझे कि नहीं? तो और सम्य ये तो हो गया, तो वो क्या करेगा, तो वो धर्म देगा, तो वो क्या करेगा, किसको, प्रयोग करने वाले को, किसको देगा? और यदि सम्यक ज्ञाता, यदि उसको कोई पढ़ने वाला है, उसने जान लिया कि अरे ये शब्द तो व्याकरण से सही है, सिद्ध है और प्लस रस वाला भी है, नहीं समझे, इस रूप में अगर किसी ने उसको शब्द को जान लिया कि ये शब्द तो आनंदजनक है, रसदायक भी है और ये व्याकरण से विरुद्ध भी नहीं है, साधु शब्द है, तो उसको कोई सम्यक रूप से अगर ज्ञात मतलब जान लिया उस शब्द को, तो ऐसा वो शब्द उस प्रयोक्ता के लिए और उस ज्ञाता के लिए, प्रयोक्ता माने लेखक और ज्ञाता यानी पाठक, दोनों के लिए स्वर्गे लोके यानी इस स्वर माने स्वर्गलोक में, और लोके च जोड़ लेना है कि स्वर्ग माने ऊपर लोक में और लोक माने इस लोक में, कामधुक भवती यानी कामनाओं को दोहन करने वाला होता है, यानी जो व्यक्ति चाहता है वो उसको प्राप्त कर लेता है। बात समझ में कि नहीं? सारे कामनाओं की पूर्ति करने वाला होता है। समझिए कि नहीं? कौन? एक शब्द किसके लिए? प्रयोक्ता और ज्ञाता दोनों के लिए, प्रयोग करने वाले के लिए और ज्ञात करने वाले के लिए, स्वर्ग में भी और इस लोक में भी कामनाओं का दोहन करने वाला होता है। इत्यादि वेद वाक्यभ्यश्च सुप्रसिद्धा एव। ये क्या है? ये धर्म की प्राप्ति को यहाँ पर वेद वाक्य से सीधे दिखाया गया है, क्योंकि कामधुक तभी होगा जब धर्म की प्राप्ति होगी। बिना धर्म के, बिना पुण्य के बताओ कामनाओं का दोहन करा सकेगा शब्द?
बिना
बिना किसके?
बिना धर्म के, बिना पुण्य के कामनाओं का दोहन होगा, इच्छाएँ पूर्ति होगी। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ये कामधुक शब्द बताता है कि वो एक शब्द किसको पैदा करता है? धर्म को पैदा करता है। सुप्रयुक्त हो, सम्यक ज्ञात हो तो वो धर्म पैदा करता है। तो इसलिए इन वेद वाक्यों से यहाँ पर धर्म की प्राप्ति तो यहाँ पर सुप्रसिद्ध है, सुप्रतीत है, प्रत्यक्ष सिद्ध है। अब अर्थ प्राप्ति से प्रत्यक्ष सिद्धा, अर्थ की प्राप्ति प्रत्यक्ष सिद्ध है। क्यों? क्योंकि सीधे लिफाफा मिलता है कविता पढ़ने पर। अथवा अथवा धावक ने उन्होंने लिख दिया हर्ष के नाम से, और हर्ष ने उसको क्या कर दिया?
धावकादीनां
श्री हर्ष ने और क्या पैसा दे दिया, हो गया, खत्म।
पैसा दे दिया।
समझे कि नहीं? सीधे प्रत्यक्ष धन की प्राप्ति। और काम प्राप्ति अर्थ द्वारा अर्थ रहेगा तो कामनाएँ भी हो जाएँगी प्राप्त। धर्मादर्थस्तः काम कामात् सुख समुन्नति। धर्म से अर्थ होता है, अर्थ से काम होता है, काम से सुख मिलते हैं। समझे कि नहीं? इच्छा प्राप्ति होगी तो सुख होगा कि नहीं होगा? चलो।
मोक्ष प्राप्तिश्च
बोले मोक्ष प्राप्ति का देखो, मोक्ष प्राप्ति के लिए नियम लगेगा। एक नियम क्या है? नियम ये है, युक्तः कर्म फलम त्यक्त्वा शांति मापनोति नैष्ठिकीम। मतलब क्या है कि और यत तपस्यसि यत जुहोसि क्या है वो? ददासी यत यत तपस्यसि कौन्तेय तत्कुरुस्व मदर्पणम। यत जुहोसि यदस्नासि क्या है?
ये जो ये
करके गीता हाँ यत करोसि ददासी यत, और यत तपस्यसि कौन्तेय तत्करु तत्कुरुस्व मदर्पणम।
करोसि तत्पुरुष
वो सब मेरे अर्पण कर दो। क्यों? क्योंकि अगर कोई भी कर्म अगर का, का, किसी कामना से किया जाएगा तो वो कोई भी यज्ञ आदि कर्म है, कुछ भी है, तपस्या है, खाना पीना, जो कुछ भी अगर किसी कामना से करोगे कामना पूरी होगी। लेकिन अगर भगवान के अर्पण करके वो कर्म करोगे, कोई कोई कामना बिना रखे सिर्फ़ भगवान को अर्पण करने के भाव से कोई भी कर्म करोगे तो क्या होगा? नारायण ना, नारायण अर्पणमस्तु ऐसे करके करोगे तो फिर वो कर्म कोई फल नहीं देगा। क्या करेगा? वो कर्म मोक्ष प्रदान करेगा। वो कर्म क्या करेगा? अगर तुमने धर्म किया लेकिन साथ में कामना भी कर दी कि इससे हमको ये मिल जाए, तो फिर तो वो कामना ही पूर्ति होगी, मोक्ष नहीं मिलेगा। तो मोक्ष के लिए शर्त क्या है कि धर्म के फल का आप याद न करें, धर्म के फल को स्मरण करके वो कार्य न करें, धर्म के फल का अनुसंधान न करें। धर्म के फल को अगर अनुसंधान माने स्मरण करेंगे तो फिर मोक्ष की प्राप्ति नहीं होगी। और अगर धर्म तो धर्म के फल की प्राप्ति होगी, अगर अनुसंधान नहीं करेंगे तो धर्म की प्राप्ति नहीं, तो मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। वही बता रहे हैं कि मोक्ष प्राप्ति, मोक्ष की प्राप्ति एतत् जन्य, एतत् माने यही पुण्य कर्म या काव्य से जन्य जो धर्म है, उस धर्म के फल का आप जब अनुसंधान न करें, अनुसंधान, उसका स्मरण न करें, उसकी अभिलाषा
धर्म के फल की अभिलाषा न करें, अनुसंधान करें तो मोक्ष की भी प्राप्ति हो जाएगी कि नहीं हो गई? हो जाएगी। मोक्षोपयोगी वाक्य व्युत्पत्ति आधायकत्वाच्च। और दूसरी बात क्या है भैया? ये समझ गए कि नहीं? और दूसरी बात यह है कि तरति शोकम आत्मवित ब्रह्मविद ब्रह्मैव भवति, तमेव विदित्वाति मृत्युमेति नान्यः पंथाः विद्यते नाय इत्यादि श्रुतियाँ हैं। आत्मानं चेत विजानीयात अयम अस्मीति पुरुषः इत्यादि जो भी श्रुतियाँ हैं, इन श्रुतियों से हमको क्या मिलता है? मोक्ष। श्रुतियाँ हैं, इनको समझेंगे और इनको अपने अंदर विद्यमान बने उतारेंगे अगर तो क्या होगा? मोक्ष मिल जाएगा। लेकिन एक बात बताओ, इन श्रुतियों के अर्थ को कौन बताएगा? इन श्रुतियों के अर्थ को कौन बताएगा? समझे कि नहीं? इन सारी श्रुतियों को कौन समझाएगा? काव्य ही समझाएगा भाई। अगर आपने काव्य शास्त्र में मेहनत की है तो आपको ये सारी श्रुतियों में क्या लक्ष्य है, क्या व्यंग्य है, क्या लक्षणा व्यंजना सब समझ में आएगा कि नहीं आएगा? तो इसलिए मोक्ष के लिए जो उपयोगी वाक्य उपनिषद हैं, जो भी श्रुतियाँ हैं, मोक्ष के लिए उपयोगी वाक्य जो भी हैं, उन वाक्यों में व्युत्पत्ति को आधायक माने उत्पन्न करने वाला भी काव्य है। उन वाक्यों में व्युत्पत्ति कब आएगी? जब आप काव्य को पढ़ोगे। तो व्युत्पत्ति का मतलब क्या है? उनको समझने की शक्ति। व्युत्पत्ति यानी समझने की मोक्षोपयोगी वाक्यों को समझने की व्युत्पत्ति। अब वो आधायक माने उत्पन्न कौन करेगा? काव्य ही आधायक है उसका, काव्य ही उत्पादक है। समझ में आ गया कि नहीं? है? मोक्षोपयोगी उपनिषद आदि, उपनिषद, श्रुति, स्मृति इत्यादि वाक्यों का आधायक कौन है? काव्य ही है। व्युत्पत्ति आधायक, इन वाक्यों को समझने की शक्ति ही व्युत्पत्ति है। और उसको आधायक कौन है? तो उसका आधायक कौन है? काव्य है। उसी से वेद पद पदार्थों का ज्ञान होगा, उसी से हमको दृढ़तर रूप से वाक्यों के अर्थ को समझ में समझने में शक्ति प्राप्त होगी। किससे? काव्य से ही। बात समझ में आ गई कि नहीं? चलो। अब कहते हैं कि चतुर्वर्ग प्राप्ति ही वेद शास्त्रेभ्यो नीरस्तया दुखादेव परिणत बुद्धि नामेव जायते। ही का अर्थ ये है, जो पहले कहा है वो दिखा रहे हैं। तो चतुर्वर्ग प्राप्ति ही अब जो अभी कहा था ना, सुखाद अल्पधियामपि कहा था ना तो उसको बता रहे हैं कि चतुर्वर्ग की प्राप्ति ही निश्चित रूप से वेद शास्त्रेभ्य वेद शास्त्रों से भी होती है कि नहीं होती? होती है वेद शास्त्रों से, लेकिन नीरसतया, लेकिन उसमें कोई रस नहीं है, कोई रस नहीं है। दुखादेव, और दुख से ही होती है, किससे होती है? परिणत बुद्धि नामेव, परिपक्व बुद्धि वाले, जिनकी बुद्धि काव्य शास्त्र आदि पढ़ के पक गई है, उन्हीं को ही होती है, उनको ही जो बहुत सारा शास्त्र आदि पढ़ के बुद्धि पक गई है, उनको ही होती है, समझे कि नहीं? तो चतुर्वर्ग की प्राप्ति वेद शास्त्रों से भी नीरस होने के ही मतलब निश्चित रूप से वेद शास्त्रों से भी होती है, लेकिन नीरसतया होती है। बात समझ में आई कि नहीं? काव्य का जो अनुपम रस है, अमृत के तुल्य जो रस है, वो रस वहाँ मिलता है? नहीं मिलता है। और दुखादेव, काव्य की तरह सुख से होती है? नहीं होती है। परिणत बुद्धि नाम एव, परिपक्व जो मीमांसादि और पढ़ के जो कठोर बुद्धि वाले हो गए हैं, परिपक्व बुद्धि वाले हो गए हैं, नहीं समझे? बड़ा अभ्यास परिश्रम करके ऐसे पुरुषों को ही, परिणत बुद्धि वालों को ही चतुर्वर्ग की प्राप्ति जायते माने होती है। सुकुमार मतियों को होती है? सुकुमार मतियों को दुख से भी नहीं होती, सुकुमार मतियों को तो होती ही नहीं। लेकिन काव्य में आ जाओ, काव्य परम आनंद संदोह जनकतया, परम आनंद को, क्योंकि काव्य पढ़ोगे और काव्यम वाक्यम रसात्मकम काव्यम, रसात्मक वाक्य को काव्य कहते हैं, तो रस रहेगा कि नहीं रहेगा? रहेगा नहीं तो वो काव्य ही नहीं होगा। तो इसलिए रसात्मक जो वाक्य रूपी काव्य है उसको पढ़ोगे तो परम आनंद रस रूपी रसात्मक आनंद मिलेगा कि नहीं मिलेगा? आनंद का संदोह, धारा की धारा आनंद की बहेगी, उसको जनन जनक है उसका कौन? काव्य। इसलिए परम आनंद के संदोह का यानी कि समूह का धारा का जनक होने से, समझे कि नहीं, परम आनंद संदोह का जनक होने से सुखात एव सुख से ही सुकुमार बुद्धि नामपि, जिनकी कोमल बुद्धि है उनको भी पुनः काव्यादेव काव्य से ही चतुर्वर्ग फल प्राप्ति हो जाती है। जिनको सुख ही की ही एकमात्र आधिक्य जिनके पास है, नहीं समझे, राजपुत्र आदि जिनको दुख कभी हुआ ही नहीं, सुकुमार बुद्धि वाले हैं, उनको काव्य से ही चतुर्वर्ग फल प्राप्ति हो जाती है। बात समझ में आई कि नहीं? तो क्यों शास्त्र पढ़ने भाई, क्यों शास्त्र? तो प्रश्न करने वाला कर रहा है, ननु के द्वारा शंका उठा रहा है, कह रहा है कि भाई तर्हि तो परिणत बुद्धि भी, जो परिपक्व बुद्धि वाले हैं, विद्वान लोग हैं, वो छोटी मोटी चीजों से थोड़े ही का, उसकी प्राप्ति करेंगे। जो क्या है माने समर्थ हैं, जो समर्थ व्यक्ति हैं, वो सीधे रास्ते से नहीं जाएंगे, वो घूम घूम के जाएंगे, नहीं समझे? तो कहते हैं देखो ऐसा है, जो परिपक्व बुद्धि वाले कुछ होते हैं, जो जैसे क्या नाम है, अरे जो भी शास्त्रास्त्र वाले होते हैं वो सरल भाषा में बातें नहीं करते, वो कुछ सरलता से बताना थोड़ी चाहते, वो कठिन कठिन शब्दों का प्रयोग करते हैं, उनको उसी में आनंद आता है, उसी में उनको आनंद आता है, तभी तो उनका कुछ रहेगा अलग, नहीं तो अलग कैसे लगेगा। तो इसीलिए जो परिणत बुद्धि वाले, परिपक्व बुद्धि वाले विद्वान लोग हैं, अरे वो कहते हैं कि देखो भले ही तुम्हारे पास सीधा सरल बढ़िया मार्ग है, काव्य रूपी मार्ग जिस पर चल के हम चतुर्वर्ग की प्राप्ति कर सकते हैं, लेकिन हम तो कठिन मार्ग पर ही चलेंगे। वो कह रहे हैं कि सत्सु वेद शास्त्रेषु, जब वेदादि शास्त्र हमारे पास हैं, क्या
वेद वेद शास्त्रेषु सत्सु माने विद्यमान रहने पर, वेद शास्त्रेषु सत्सु माने वेद शास्त्रों के विद्यमान रहने पर उनका अनादर करके, वेद शास्त्रों का करके उनको छोड़ करके किमिति माने क्यों काव्य यत्न करणीय, क्यों काव्य में यत्न किया जाए भाई?
विद्यमान रहने
हम लोग तो समर्थ हैं, हम तो वेद शास्त्र में ही चतुर्वर्ग प्राप्ति कर सकते हैं, तो वेद शास्त्र के रहते हम क्यों काव्य की तरफ मुड़े? क्यों काव्य किमिति माने क्यों, इति माने इस प्रकार से काव्य में यत्न करना चाहिए, तो इत्यपि न वक्तव्यम, ये शंका भी आपको करनी, ननु से लेकर के करणीय तक की जो शंका है वो करनी, इत्यपि न वक्तव्यम, यह शंका भी नहीं कहनी चाहिए। क्यों? कटुक औषध उपशमनीयस्य रोगस्य सितशर्करा उपशमनीयत्वे कस्य वा रोगिणः सितशर्करा प्रवृत्तिः साधीयसी न स्यात्। कटुक कड़वी औषधि से उपशमनीय माने शांत होने योग्य अगर कोई रोग है तो उस नहीं क, हाँ, और वो रोग को यदि सित शर्करा से भी उपशमनीय हो, सित माने सफेद शर्करा शक्कर से भी अगर उपशमनीय माने शांत हो जाने वाला हो, कोई कड़वी औषधि से भी शांत होने वाला है, शीत शर्करा से भी शांत होने वाला कोई रोग है, उपशमनीय माने शांत होने वाला रोग है, तो फिर उस रोग के निवृत्ति के लिए कस्य वा रोगिणः, किस रोगी की शीत शर्करा में यानी मीठी सफेद शक्कर में किसकी प्रवृत्ति साधी यसी न स्यात्, किसकी प्रवृत्ति उसमें अधिक नहीं होगी।
साधीयसी अतः अधिक
हाँ अधिक, या फिर किसकी प्रवृत्ति उसमें ठीक तरह से या ठीक नहीं होगी। बात समझ में आई कि नहीं? किसकी उसमें प्रवृत्ति ठीक नहीं होगी? होगी ही, सभी की उसी में प्रवृत्ति होगी। बात समझ में आई कि नहीं? उसी में तो प्रवृत्ति ठीक है या किसी और में ज्यादा ठीक है क्या? किसकी प्रवृत्ति ज्यादा ठीक नहीं होगी? सित शर्करा में प्रवृत्ति ही सभी की ठीक होगी। किसी भी रोगी के ले लो, सर्वे सर्वे मने सर्वेषां रोगिणाम सित शर्करा प्रवृत्तिरेव साधीयसी स्यात्। सबकी प्रवृत्ति, सभी रोगियों की सित शर्करा में ही प्रवृत्ति ज्यादा ठीक होगी, साधीयसी होगी। किसी की भी सित शर्करा में प्रवृत्ति किसकी नहीं होगी? सबकी होगी। किसी की कस, कस्य न स्यात्, किसकी नहीं होगी? सबकी होगी सित शर्करा में प्रवृत्ति। कटुक औषधि में किसी की नहीं होगी, समझे कि नहीं? इसलिए
काव्यस्य उपादेयत्वम् अग्निपुराणे।
तो ये बात समझ में आई। इसका मतलब ये है कि वेदादि शास्त्र क्या है? कड़वी औषधि के तुल्य हैं। उनके उनमें थोड़े कोई रोगी, कोई जो है मोक्ष चाहने वाला उनमें नहीं लगेगा, काव्य में ही लगेगा। बात समझ में आई कि नहीं? अब कहते हैं कि
किंच काव्यस्य उपादेयत्वम् अग्निपुराणे।
हाँ, काव्य की उपादेयता को अग्नि पुराण में भी कहा गया है। बात समझ में आ गई कि नहीं? कैसे? उपादेयता क्या चीज है? उपादेयता का मतलब है उपयोगिता, ग्राह्यता, स्वीकार करना, स्वीकारा भाव न करना, ऐसा नहीं कि ये हेय है, ये त्याज्य है, ऐसा नहीं है, उपादेय है, ग्राह्य है। ये बात अग्नि पुराण में भी उक्तम माने कही है। किंच और काव्य का उपादेयत्व तो अग्नि पुराण में भी कहा गया है।
कहा गया है।
तो देखो, ये बात समझ में आ गई कि नहीं? धर्मादि के साधन के रूप में यह त्याज्य नहीं है।
नहीं है।
ये बात भगवान व्यास ने कही है कि नरत्वम दुर्लभम लोके विद्या तत्र सुदुर्लभा, कवित्वम दुर्लभम तत्र शक्ति तत्र सुदुर्लभा। यहाँ पर उपयोगिता बताई जा रही है कि अगर आप चौरासी लाख योनियों में फंसे हैं तो उसमें क्या उपयोगी है? सबसे पहले
नरत्वम।
हाँ चौरासी लाख योनियों में सबसे पहले क्या ज़रूरी है?
नरत्वम।
नरत्व ज़रूरी है। बात समझ में आई कि नहीं? और फिर नरत्व मिल जाए तब?
विद्या।
तो विद्या चाहिए। और विद्या के बाद कवित्व चाहिए।
कवित्व।
कवित्व के होने पर भी कविता कर दिए, कविता का बन रहा है मज़ाक तो ऐसी कविता थोड़ी चाहिए। कविता के लिए का, काव्य को करने के का हेतु शक्ति चाहिए, संस्कार चाहिए, जिससे कविता पहली बात तो प्रसृत हो, फैले, और अगर फैल जाए तो ऐसा ना हो कि उपसनीय हो जाए ना, मज़ाक योग्य ना हो कविता, समझे क्या नहीं?
कर्तुम विचारयितुं।
इसलिए क्या चाहिए? शक्ति चाहिए। तो इसलिए हर ये समझना है, बात समझ में आई कि नहीं? तो काव्य क्या है? काव्य मतलब शक्ति से बना हुआ ऐसा ऐसा पदार्थ, समझे कि नहीं? जो कवि की शक्ति से निर्मित जो काव्य है, तो वो काव्य बताओ उपयोगी होगा कि नहीं होगा? क्योंकि ये अत्यंत दुर्लभतम चीज़ है भाई। सबसे पहले तो चौरासी लाख योनियों में से नरत्वम दुर्लभम है, उसमें विद्या और दुर्लभतर है, कवित्व दुर्लभतम है, शक्ति दुर्लभतम के बाद भी तम लगा लो, समझे कि नहीं? इतना ज़्यादा अगर ऐसी शक्ति से कोई चीज़ बनी हुई है तो फिर वो सबसे ज़्यादा उपादेय है कि नहीं है? शक्ति से निर्मित जो काव्य वो अत्यधिक उपादेय है, उसके द्वारा उससे पता चलता है कि इसके अंदर अत्यधिक पुण्य है। बिना धर्म के, बिना पुण्य के कैसे हो ये सब प्राप्ति हो सकती है, बताओ?
तम प्रत्यय कैसे क्या लगेगा
तम प्रत्यय कहीं नहीं लगा है, वो तात्पर्य है बताने में कि कैसे लगेगा मतलब?
हाँ मतलब वही कैसे लगेगा मतलब किस अर्थ में लगेगा
तम प्रत्यय व्याकरण में जाके देख लेना। अतिशायने तमभिष्ठनौ। बहुत सारी चीज़ों में जब हमको किसी का दिखाना होता है, तमप लगा देते हैं।
अतिशयता
दो में तरप लगा देते हैं, द्विवचन विभज्यो पदे तरबीय सुनो। और जब बहुत ज़्यादा होता है तो क्या करते हैं? बहुत लोग हैं, सभी लोग हैं, सभी में तमप लगा देते हैं। कोई दिक्कत?
नहीं।
चलो तो ये बात समझ में आई कि नहीं? अगर किसी के पास नरत्व है तो पूर्ण है कि नहीं है? अगर उसके पास विद्या भी है और पूर्ण है, अगर कवित्व भी है तो और पूर्ण है, शक्ति है तो और पूर्ण है, इसका मतलब ये सारी चीज़ें पुण्य की जनक है, समझे कि नहीं? अथवा ये पुण्य से जन्य है, इसका मतलब हमको क्या करना चाहिए? उत्तर उत्तर के प्रति, उत्तर के प्रति प्रयत्नशील होना चाहिए। सबसे पहले नरत्व के प्रति, मनुष्य जन्म, उस मनुष्य जन्म के बाद विद्या के प्रति, शास्त्र ज्ञान के प्रति हमको क्या करना चाहिए? प्रयत्न करना चाहिए। और फिर हमको कवित्व के प्रति कविता बनाना, सुनना, समझना और सब अपने अंदर वो शक्ति लाने के प्रति हमको, सहृदयता लाने के प्रति हमको क्या करना चाहिए? प्रयत्न करना। ये सब चीजें क्या उपादेय हैं, ग्राह्य हैं, नहीं समझे? त्याज्य हैं क्या? हाँ, तो इसलिए नरत्व और लोक में दुर्लभ है, उसमें भी विद्या, उसमें और विद्यावानों में भी कवित्व, कवियों में भी शक्ति, समझे कि नहीं? ये सब सुदुर्लभ है। त्रिवर्ग साधनम नाट्यम, ये भी कहा है। कहाँ कहा है?
विष्णु पुराणे।
विष्णु पुराण में कहा है।
त्रिवर्ग साधनं
अग्नि पुराण में भाई, पीछे नहीं पकड़ा था।
ये त्रिवर्ग साधनं नाट्यम ये क्या है?
त्रिवर्ग साधनम नाट्यम, नाट्य ये त्रिवर्ग का साधन होता है। सम, समझ में आए कि नहीं? अरे यार, अग्नि पुराण का ही वाक्य है त्रिवर्ग साधनम नाट्यम। वो बताता है नाट्य मतलब क्या? नाट्य मतलब काव्य का ही तो एक भेद है नाट्य भाई। काव्य का ही तो एक भेद क्या है? अवस्था अनुकृतिर नाट्यम, अवस्था की अनुकृति नाट्य है, समझे कि नहीं? और रूपकम तत्समारोपात, जो नाट्य है उसी को रूपक भी कहते हैं, और रूपक के ही तो भेद है नाटक, प्रकरण, भाण, व्यायोग इत्यादि। तो यानी कि नाट्य, नाटक, रूपक, प्रकरण, ये सब क्या है यहाँ पर पर्याय के रूप में ग्रहण करना है। मतलब कि ये सब त्रिवर्ग के साधन होते हैं। और बताओ नाट्य क्या है? जो दृश्य काव्य है, दृश्य श्रव्य उभय मिला करके नाट्य है। एक तो हो गया पढ़ने योग्य, और ये क्या हो गया? दृश्य श्रव्य मिला कर दो, मिला दो तो नाट्य हो जाएगा, समझे कि नहीं? तो वो काव्य का ही तो भेद है, यानी काव्य ही समझ लेना है। नाट्य माने काव्य, वो काव्य क्या करता है? त्रिवर्ग को सिद्ध करता है, धर्म, अर्थ और काम को। तो मोक्ष अपने आप ही अंदर आ जाएगा। लेकिन त्रिवर्ग माने धर्म, अर्थ, काम को सिद्ध करता है, ये प्रमाण है। मतलब कोई कहेगा यार अग्नि पुराण में डायरेक्ट कहाँ कहा, सीधे कहाँ कहा? सीधे कहा, सीधे देखो त्रिवर्ग साधनम नाट्यम, सीधे कहा, नहीं समझे? सीधे त्रिवर्ग की सिद्धि करने वाला कौन होता है? नाट्य यानी काव्य होता है, समझे कि नहीं?
काव्यालापास्ति विष्णुपुराणे।
विष्णु पुराण में अरे काव्य को भगवान का वो बता दिया, स्वरूप बता दिया। काव्य क्या है? भगवान ही काव्य के रूप में प्रकट हुए हैं।
भगवान जैसे कछुआ का अवतार लिए थे, बामन का लिए थे, नृसिंह का लिए थे, ऐसे भगवान शब्द का अवतार लिए। तो शब्दावतार लिए तो भगवान क्या हो गए? काव्य हो गए। भगवान क्या हो गए? काव्य आलाप, जितने भी काव्यालाप हैं, श्रव्य दृश्य काव्यालाप हैं, कवि पाठकों के द्वारा जो गाए जा रहे, जो भी रस व्यंजक शब्दार्थ हैं, वो सब क्या हैं? रस को बताने वाले जो भी शब्द अर्थ हैं, सब काव्यालाप हैं, ये सब क्या है? विष्णु के अंश हैं। महात्मा महान विष्णु जो हैं, उन महान विष्णु के अंश हैं। समझे कि नहीं? कैसे विष्णु? शब्द मूर्ति धरा। शब्द मूर्ति में जो शब्द के स्वरूप में जो धर्म ने धारण किए, शब्द के स्वरूप को धारण किए हैं, यानी शब्दावतार भगवान का जब हुआ तो वो ये सारे काव्यालाप जो हैं, ये सब क्या हैं? शब्दावतार विष्णु के ही अंश हैं। ये के चित जो कोई भी गीत गान अखिलान च, सारे जो गीत हैं, वो भी भगवान विष्णु के ही अंश हैं। नहीं समझे? सारे गीत, सारे काव्य आलाप काव्य आलाप मतलब आलाप समझ ही गए, जो भी शब्द प्रयोग करते हैं काव्य में वो सभी। और गीत यानी माने गीत गोविंद इत्यादि जो जयदेव के द्वारा लिखे गए हैं तो वो सारे मतलब जो भी गीत हैं, गान हैं, सब कुछ किसमें आ जाए, पूरा वांग्मय ले लो, वो भगवान विष्णु का ही तो अंश है, समझे कि नहीं? इसीलिए तो जब बताओ भगवान विष्णु का नृसिंहावतार है, उसकी पूजा करोगे, क्या मुक्ति नहीं मिलेगी? धर्मार्थ का मोक्ष सिद्ध नहीं होगा? तो जब भगवान विष्णु का अन्य अवतार का पूजा करोगे, अन्य अवतार का सेवन करोगे, सेवा करोगे, तो भगवान विष्णु का जो शब्द मूर्ति है, जो शब्दावतार है, उसका उसका सेवन करोगे, उसकी सेवा करोगे, उसका चिंतन मनन करोगे, तो फिर बताओ यहाँ पर मुक्ति और धर्म अर्थ का मोक्ष नहीं मिलेगा। अरे साक्षात विष्णु जी ही तो हैं, उन्हीं के तो अवयव हैं, समझे कि नहीं ये सब शब्द जितने भी हैं, तो धर्म अर्थ काम मोक्ष की प्राप्ति अवश्य होगी, समझे कि नहीं समझे? तेन हेतुना काव्यस्य स्वरूपम निरूप्यते, इसीलिए काव्य के स्वरूप का निरूपण हम तस्य काव्यस्य स्वरूपम लिखा था ना, तेन लिखा था कि नहीं वहां, तेन माने तेन हेतुना, इस कारण से तस्य तत्स्वरूपम तस्य काव्यस्य, उस काव्य के स्वरूप को निरूप्यते यानी कि निरूपित कर रहे हैं, निरूपित। हम्म।
ये अभिधेय है इसलिए इसको प्रदर्शित कर रहे हैं।
तेन हेतुना काव्यस्य स्वरूपम निरूप्यते तेन अभिधेयंच प्रदर्शितम, इसके द्वारा अभिधेय को भी बता दिया कि काव्य का अभिधेय क्या है। स्वरूप मतलब उसका लक्षण, समझे कि नहीं? और इस ग्रंथ का अभिधेय, ग्रंथ का अभिधेय क्या है? तो ग्रंथ का अभिधेय है काव्य। ग्रंथ में किस वस्तु का निरूपण किया जाएगा? काव्य के स्वरूप का निरूपण। अभिधेय मतलब जो हम बताना चाहते हैं, विषय।
के स्वरूप को
हाँ, तो यहाँ अभिधेय शब्द से क्या समझना है, समझे कि नहीं?
काव्य स्वरूप।
यहाँ पर काव्य का जो स्वरूप है वही यहाँ अभिधेय है। अभिधेय माने वाच्य है, हमारा इस ग्रंथ का प्रतिपाद्य है, समझे कि नहीं? तत् किम स्वरूपम काव्यम, काव्य का स्वरूप क्या है? तो किम स्वरूपम तावत काव्यम, काव्य का स्वरूप क्या है? तो इति किम स्वरूपम तावत काव्यम, किस स्वरूप वाला काव्य है, इति अपेक्षायाम कश्चिदाह, इस अपेक्षा में किसी ने कहा। कौन कहा? मम्मट ने कहा। यानी सबसे
सबसे पहले किसका लक्षण पकड़ा इन्होंने? मम्मट का। खंडन किसका करेंगे? कितने लोगों को खंडन करना है? पांच में सबसे पहला कौन? मम्मट। ठीक है, तो कश्चित माने कोई, मम्मट आह माने कहते हैं, कोई मम्मट कह, कह रहे हैं। क्या तद अदोषौ शब्दार्थौ सगुणा बनलंकृति पुनः, ये तो स्पष्ट ही है। अदोषो माने दोष रहित, सगुणौ गुण सहित, अल-, अनलंकृति अलंक, कुछ अलंकार पुनः को आप माने थोड़ा सा अलंकार इत्यादि हो जिसमें नहीं भी हो, तो ऐसे तत् माने उसको हम ऐसे शब्दार्थ को क्या कहते हैं? तत् माने काव्य कहते हैं।
तत् मतलब क्या?
काव्यम शब्दार्थ, वैसे शब्दार्थ को ही तत् माने काव्य कहते हैं। समझे कि नहीं समझे? तो इस बात में हम चिंतन करेंगे। चिंतन का मतलब ऐसे होता है अशुद्ध, मतलब हम उसको ये इसको अशुद्ध के रूप में चिंतन करना चाहिए, क्योंकि दोष रहित को ही काव्य मानेंगे तो फिर नेकारो हेमेव इत्यादि में दोष है और फिर भी ये काव्य है, उत्तम काव्य के रूप में माना गया है, जबकि इसमें दोष है, विधेया विमर्श दोष है। तो ये चीज हम जो है अगले पाठ में देख लेंगे। इस पाठ को यहीं तक रहने देते हैं। सर्वेभ्यो नमो नमः।